एक बिल्डिंग का उनर जो अपने बिल्डिंग में रहने वाले सब लोगों की लाइफ कंट्रोल करने की कोशिश करता है यह सारी सिच्वेशन एक बहुत दी बड़ा डाक टन लेती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके एक्स्प्रेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन क्यारेटर एक बिल्डिंग का लैंडलॉर्ड यह पुलीस के हाँ इंट्रोगेशन के लिए है जो भी हुआ इसके बारे में उसे वो पूछ रहे थे पर उन्हें कुछ भी नहीं बताता अब पुलीस के पास सब सिच्वेशन जानने के लिए बहुत ही कम टाइम है लैंडलॉर्ड उन्हें स्टोरी सुनाना स्टार्ट करता है वो कहता है मेरा एक रिलेट्व हस्पिटर में बहुत ही बीमार था वो एक बड़ी सी बिल्डिंग ओन करता था उसके चावी उसने लैंडलॉर्ड को दे थी इसके बाद उसकी डेथ होके हमारा लैंडलॉर्ड बिल्डिंग दिखने के लिए कया वहाँ पर उसने नोटिस किया प्रिवियस लैंडलॉर्ड इसने सारे building में cameras install किये थे उसके tenant क्या करते थे या हमेशे उसे पता होता था जिसके बाद एक-एक करकर इस building में रहने के लिए tenant आना start करते है इसमें से एक character का नाम था Wang जो अपनी daughter के साथ वहाँ रहने के लिए आया हुआ था landlord कहता है कि अपनी बेटी को जिस तरह से देखता था यह बहुत ही अजीब था इसके बाद landlord ने ली और लिंकू इंग एक couple को भी रहने के लिए allowed किया था इसी building में और एक youngster रहता था जिसका नाम था Boyan वो एक gamer है और बिल्यू करता है कि उसके पास super powers है अपने mind से वो चीज़ों को bend कर सकता है यह और एक character रहती है जिसका नाम है chain chain के घर पर हमेशा उसके co-workers आते रहते है landlord को लगता है कि chain कुछ भी गलत ने कर रही इस world में आगे बढ़ने के लिए सिर्फ आपने body को use कर रही है chain इतनी beautiful थी तो इस building के सब लोग उसके लिए पागल थे रात में जब वो किसी के साथ intimate होती थी तो उसके आवाजे सुना करते थे उसे देख सके इसलिए दुरुबिन लगाते थे मिल्स chain के उपर ही एक gym trainer रहते है landlord कहता है हमारी यहाँ और एक लड़की रहती थी इसका नाम था इंग्रू इंग्रू के बारे में उसे कुछ भी पता नहीं था वो क्या काम करती थी कब आती थी कब जाती थी कैमेरे में कुछ भी दिखाएं नहीं देता था वो उसके लिए बहुत बड़ी मिस्टरी थी landlord ने यूरी ग्रू में बहुत सारी जो सुटकेस थी इसे जाकर चेक करने का ट्राय किया तब इंग्रू अपनी बॉइफरेंड के साथ वहाँ पोच गई जल्दी से landlord बेड़ के नीचे ही छुप गया इंग्रू अपने बॉइफरेंड के साथ इंटिमेट हो जाती है बाद में उसे landlord को notice किया पर वो कुछ भी भूली नहीं landlord ने इंग्रू का बॉइफरेंड ये बाट टब में देखा वो इंजोर होकर unconscious पड़ा हुआ था अब इंग्रू उसे मार सकती थी landlord जल्दी से भागा और police को report करने वाला था पर अपना mind उसने change कर दिया इंग्रू जब वापस आई तो अपने boyfriend के mouth पर वो gum लगाती है needle से उसे saw कर दिया boyfriend को जिन्दा रखने के लिए उसने उसे salines लगा कर रखी है next scene में इंग्रू landlord के पास आई उसे lighter पुछती है landlord इंड्रिक था कि उस matches से वो करेगी क्या इंग्रू ने candle जला है उसके wax से अपने boyfriend को burns दिये वो उसे slowly slowly cut भी कर रही थी एक दिन landlord इंग्रू से मिलने के लिए आया उसे पुछता है तुम काम क्या करती हो इंग्रू ने का कि मैं हमेशा वक्त पर rain देती हूँ तो कोई भी problem नहीं है वो landlord से पुछती है कि आप क्या काम करते हो landlord कहता है rain लेने के आलावा मुझे और भी कोई काम नहीं आता इंग्रू ने का एक ही routine बहुत ही बोर हो जाता है लोग को हमेशा उनकी life में changes चाहिए होते है आपको भी उसी तरीके से जीना चाहिए ये चीज landlord को interesting लगी वो वैसे भी अपने सब tenants को देखता रहता है उनकी private life के बारे में उसे सब कुछ पता है अब वो decide करता है कि सारे tenants की life को control करेगा रात में सब कोई इंग्रों ने डिनर के लिए बुलाया हुआ था इंग्रों ने लाया हुआ मीट ये सब को बहुत अच्छा लगता है सब के चेहरे पर confusion और इंग्रों के character से हम conclusion निकाल सकते है कि ये मीट उसके boyfriend का है डिनर करते होए ली ने गेमर बोयान को अपने हाथ से मीट खिलाया ली के boyfriend लिंगो को ये पसंद नहीं आता इसी बात को लेकर लिंगो ली से बात करता है ये दोनों फिर intimate होने वाले थे पर लिंगो ने ली से कहा तुम्हें अपने घर जाना चाहिए तुम्हारी वाइफ तुम्हारा वेट करी होगी इसका मतलब है एक एक अपल है पर इसमें से ली की शादी हो चुकी है नेकसिन में लैंडलॉड एक मेडिकल में गया उसने एक ड्रग लिया जिसका नाम है अफ्रोडेसियाक ये ड्रग अगर कोई लेता है तो उन्हें लगता है कि उन्हें इंटिमेट होना चाहिए ये ड्रग लैंडलॉड ने मस्कुटोग की कोईल्स में लगा दिया यायनि कि सब इसे इनहेल करे लैंडलॉड ने सिरु गेमर को ये ड्रग नहीं दिया इसके अलावा उसे नीम की गोली उसने दे दी थी रात में उसके कपड़े निकाल कर उसे अलग जगा पर हो छोड़ कर आया गेमर जब अगली सुबा उठा तो उसे लगा कि उसने टेलिपोर्ट किया है जैसा उसे हमेशा से रखता है कि उसके पास सुपर पावर है इसी चीज़ को लेकर अब लैंडलॉड उसे मैनुपिलेट कर रहा है एर में ड्रक्स इन्हेल करकर सब लोग का बिहेवर चेंज हो जाता है बहुत सारे लोगों ने अपने आपको फ्लीस किया अगली दिन लैंडलॉड फिर से गेमर को ड्रक करकर उसे अलग जगा पर छोड़ देता है लैंडलॉड ने सब लोगों को कंट्रोल करना स्टार्ट किया इसके पैरलल में हम इंग्रू को और एक लड़की को घर लाता हुआ देख सकते है अब वो उसका भी मर्डर कर डालती है मिस चेन की उपर रहने वाले जीम टीचर को उस वर बहुत क्रश्ट था अब जीम टीचर को लग रहा था कि उसे चेन को और भी ज़ादा जान लेना चाहिए वो इसके लिए उसके रूम में घुस गया तभी मिस चेन अपने कोवर कर को उसके घर लेकर आई जीम टीचर डर कर क्लॉजेट में छुप जाता है ये दोनों इंटिमेट होने लग गए तभी मिस चेन के कोवर कर को कौल आ जाता है वो उसके साथ इंटिमेट हो नहीं पाया इसके बाद मिस चेन ये शावर में चली गई ड्रग्स की वज़े से जिम टीजर अपने आपको कंट्रोल नहीं कर पाया वो मिस चेन के बाद शावर में आ जाता है मिस चेन उसे देख का सप्राइज तो थी पर वो ड्रग्स पर है तो उसके साथ intimate हो जाती है जैसे कि हमें पता है कि ली और लिंगू इनके गपस में प्रॉब्लम्स चल रहे थे ये सब तब से स्टार्ट हुआ जब ली ने अपने हातों से गेमर को मीट खिलाया था लैंडलोर्ड ने इसी बात का फाइदा उठाया उसने गेमर को बेहोश करकर ली और लिंगू के रूम में छोड़ दिया थोड़ी देर में जब ली घर पर आया तो उसे लगा लिंगू गेमर के साथ intimate हुआ इस बात पर इन दोनों में फाइट हो गई गेमर को थोड़े टाइम में होश आया उसने उनसे कहा कि मैंने टेलिपोर्ट किया इसी वज़े से मैं आ हूँ पर उस पर कोई भी बिलिव नहीं करता ली और लिंगू में फिर से जगडा स्टार्ट हो गया ली सब चीजों में फर्स चुका था उसकी डॉडर थी वाइफ थी और एक जगा पर लिंगू था वो एक चाकू लेता है और कहता है कि हम दोनों मर जाते है इसे सब कुछ प्रॉलम सौल हो जाएगी लिंगू इसके लिए नहीं मानता इसके बाद दोनों जब इंटिमेट हो रहे थे तब लिंगू ने अपने हाट में चाकू डाल दिया उसकी इंस्टेंटली डेथ हो गई लिंगू को क्या किया जाए यह समझ में नहीं आया इसी के पैरलल में हम देखते है इंगू एक चोटी लड़की को किड्नाप करकर लेकर आई है यह इसी बिल्डिंग में रहने वाले याइंग की बेटी है लिंगू जब सब कुछ फिगर आउट कर रहा था कि ली के बोड़ी के साथ किया क्या जाए तब लैंडलॉड उसके रूम में गया और ली की बोड़ी को केमर के रूम में छोड़ कर आया अपने रूम में आने के पाद लैंडलॉड ने नोटिस किया याइंग की डॉटर को इंगू ने अपने रूम में बन कर दिया है लैंडलॉड जल्दी से पोहुचता है और उसे वहाँ से बचा लेता है उस प्रिवेस सीन में हमने देखा जीम टीचर और मीस चैन ये दोनों इंटिमेट हुए थे इसके बाद जीम टीचर उसके प्यार में था मीस चैन ने अपनी जो लाइफस्टाइल जिस तरह से चल रही थी उसी तरीके से कंटिनू की उसके को वरकर उसके बास आते रहे उसके साथ इंटिमेट होती रही इन सब बातों से जीम टीचर परिशान हो गया था वो मीस चैन के पास जाकर उसे समझाता है कि अब तुम्हें इस सब करने की जरूरत नहीं मीस चैन कहती है कि मेरे क्लाइन्स मुझे कितना पे करते है एक जीम टीचर की सालरी पर में खुश नहीं रह सकती जीम टीचर बहुत ही गुस्सा हो जाता है उसे में इस चैन को हर्ट कर दिया वो अपनी वाइफ को भी मारा करता था इसी वज़े से उसका डिवास हुआ था जीम टीचर जब फिर से अपने फ्लाइट में पहुचा तो लैंडलॉड ने वैंग की बेटी को उसके क्लॉजेट में रख दिया था यह उसने नोटिस किया और उस लटकी को अपने क्लॉजेट में देखकर वो बहुत ही डर जाता है वैंग अपनी बेटी को ढूंते हुए चेन के पास गया हुआ था चेन उसे बता देती है कि शायद तुम्हारी बेटी जीम टीचर के पास होगी उसके पास हर फ्लाइट की चावी है वैंग जीम टीचर के हाप होजा और सब कुछ जोड़ने लग गया फाइनली अपनी बेटी को ढूंडी लेता है वैंग बहुत जीम टीचर और उसमें लड़ाई हो गई इस फाइट में वैंग की ही डेथ हो जाती है इसके पैरलल में हम देखते हैं केमर को जब होश आया तब उसने नोटिस किया उसके रूम में लीकी बॉड़ी पड़ी हुई है वो बहुत डर गया पर फिर भी उसने लिंगू को बुला लिया वो कहता है इसके बॉड़ी यहां कैसे पहुचिए मुझे कुछ भी नहीं पता अब यह दोनों इस डेट बॉड़ी को रिपोर्ट करने वाले थे तब यह देखकर वहां आ जाता है वो कहता है अगर किसी को भी इस बारे में पता चला तो मुझे कोई भी फ्यूचर टेनेंट्स मिलेंगे नहीं लिंगू और गेमर भी इस मैटर को दबाने के लिए मान जाते है लैंडलोड ने का इस बॉड़ी को अब तुम दोनों मिलकर काट डालो इसका हम कुछ ना कुछ तो कर डालेंगे अब हम देख सकते हैं इस स्टोरी में दो मर्डर हो चुके है एक वैंग का और दूसरा ली का जिम टीचर के पाज भी कोई भी ऑप्शन नहीं था वो भी वैंग को अपनी बैंग में भर कर वहाँ से लेकर जा रहा था लिंगो और गेमर ली की डेट बॉड़ी के साथ और जिम टीचर वैंग की डेड़ बॉड़ी के साथ हॉलवे मिलते है ये तीनों एक दूसरे पर शक कर रहे थे जिम टीचर को लगता है गेमर नहीं वैंग की डॉटर को उसके क्लॉजिट में डाल दिया क्योंकि गेमर हमेशा अलग अलग जगा पर उठता रहता है इनकी फाइट होके और सब को डेड़ बॉड़िस के बारे में पता चल गया इसी वज़े से पुलीस को बुलाया गया था और लैंडलॉड कस्टरी में है इस बिल्डिंग से ये सब लोग गायब थे तो इसे की इन्विस्टिकेशन करने के लिए लैंडलॉड को बुलाया गया था पुलीस को लैंडलॉड की स्टोरी पर बिलिव नहीं होता तो उसका बैगराउंड वो चेक करते है वहाँ से उन्हें पता चला इस लैंडलॉड एक पुलीस ओफिसर हुआ करता था एक बड़े सिरियल किलर को पकडने की टीम पर वो था यह सिरियल किलर हमेंशा हाइ स्कुल की लडकियों को मारा करता था लैंडलोर्ड ने उसे पकड़ा पर उस सीरियल किलर ने प्रिटेंड किया कि वो पागल है इसी वज़े से उसे पागल खाने में डाल दिया गया था लैंडलोर्ड और उसकी टीम इस सीरियल किलर को सजा दिलवाना चाहते थे उन्होंने डिसाइड किया कि landlord as a undercover agent उस mental hospital में जाएगा landlord के जिस friend को पता था कि he as a undercover agent उस mental hospital में जा रहा है अचानक से उसका ही accident हो गया और हो कोमा में चला जाता है अब किसी को भी पता नहीं था कि landlord पागल नहीं है पर फिर भी उसे mental hospital में रहना पड़ा इस time में serial killer और landlord एक दूसरे के आसपास ही रह दे थे एक दिन कुछ अजीव से हालात में serial killer ने खुद कुशी कर ली actual में landlord नहीं उसका murder किया था पर सब को उसने convince कर दिया उसने खुद कुशी की है इसके बाद हमें इस movie का सब कुछ suspense पता चलता है mental hospital में landlord को कुछ लोग physically abuse करते थे हमें movie में landlord ने कहा था इंग्रू क्या करती है कैसे करती है यह किसी को भी पता नहीं होता यह इंग्रू नाम का character exist नहीं करता इंग्रू ने जिसका भी murder किया यह actual में landlord ने किया था अब वो किसी को क्यों मारेगा अब landlord ने जिसका भी murder किया यह वही लोग थे जोनों ने उसे mental hospital में physically abuse किया था एक एक करकर उसने सबसे बदला लिया है फिर से present में police सब tenants की lease निकालते है उनमें क्या relationship थे इनके बारे में detail निकालने के बाद उने पता चला landlord ने जो भी उन्हें story बताई इस सब को जूट थे उसके building के लोग तो गायब हुए है पर इस सब के बीचे सिर्फ landlord है उसने इस सब का murder किया था जैसे के हमें movie में दिखाया जाता है यह ली cheat कर रहा था इसे के साथ Wang अपनी daughter को बुरी नजरों से देखता था उसे physically abuse करता था इनी दो लोगों को landlord ने मार डाला इसके पीछे story fictional हो सकती है पर landlord उनी लोगों को मारता है जिन्होंने कुछ गलत किया था फिर से एक flashback के scene से हमें reveal हुआ landlord की भी एक daughter थी इसी daughter को as I grew imagine करता था serial killer school की लटकियों को मारा करता था तो उसने landlord की daughter को ही मारा है इसलिए landlord ने उससे बदला लिया movie के first में landlord को अपनी building की चावी मिली थी पर actual में serial killer को मारने के बाद उसके pocket से उससे चावी मिली landlord का बदला आप complete हो चुका है तो इसी के साथ ये movie end हो जाती है अगर आपको इस movie की mystery और twisted ending पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा आप बहुत सारी movies लेकर आते रहे तो तो प्लीज चानल को subscribe कर दीजे और बेल इंटिवेशन आइकोन दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये just like landlord